मेरठ और बागपत में जहरीली शराब पीने से नौ लोगों की मौत हो जाने से सरकारी अमले में हड़कंप मचा हुआ है। आनन फानन में पुलिस और प्रशासनिक अधिकारियों के साथ साथ आबकारी विभाग की टीमें भी इन जहरीली शराब को बनाने वालों की तलाश करने में जुटी हुई है। इस मामले में आज कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने सरकार को घेरना शुरू कर दिया। इसी क्रम में आज सैकड़ों की तादाद में इकट्ठा हुए कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने आबकारी कार्यालय पर जमकर प्रदर्शन किया। उन्होंने कहा कि न केवल पश्चिम उत्तर प्रदेश बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश में जहरीली शराब का कारोबार फैला हुआ है और आबकारी विभाग को इन लोगों के खिलाफ जो कार्रवाई करनी चाहिए थी वो अभी तक नहीं हुई है। इन लोगों का कहना था कि जहरीली शराब का काम करने वाले लोगों को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए और उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई भी की जाए।
आज जो पिछले गत दिनों नौ मौतें मीरपुर जखेड़ा और चमरावल गांव में हुई है, congress party आज मांग करती है कि जो इसमें आरोपी हैं, जो आबकारी विभाग को कार्रवाई करनी चाहिए थी अभी नहीं हुई है। पुनरावृत्ति लगातार ऐसी घटनाएं हो रही है, लोगों की जान जा रही है। जहरीली शराब लगातार जिले में और प्रदेश में बिकने का काम हो रहा है और आबकारी विभाग इसमें सख्त से सख्त कार्रवाई करे। मांग हमारी है जो इसमें आरोपी हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो, जो इसमें जहरीली शराब का सेवन कर रहे हैं उनको चिन्हित करके उन्हें पकड़कर जेल में डालने का काम करें और ऐसी नज़ीर पेश करें कि दोबारा इस तरीके की घटना करने का कोई काम ना कर सके।
जहरीली शराब से हुई नौ लोगों की मौत के बाद राज्य सरकार घिरती नजर आ रही है। तमाम राजनीतिक पार्टियां प्रदेश की भाजपा सरकार की कार्यशैली पर सवाल खड़े कर रही है। अब देखना होगा कि आखिर कब तक यूपी पुलिस जहरीली शराब का कारोबार करने वालों को पकड़ पाती है। Punjab Kesari के लिए मेरठ से आदिल रहमान की रिपोर्ट।